Navratri का पर्व, नौ दिनों की शक्ति और भक्ति का अद्भुत संगम। देवी दुर्गा के नौ स्वरूपों की पूजा से संसार की हर बाधा दूर होती है। क्या आपने कभी सोचा है इन नौ दिनों का महत्व क्या है और देवी मां का जन्म कैसे हुआ? आज हम आपको बताएंगे Navratri के इस महारहस्य की कहानी और साथ ही जानेंगे देवी मां के उस रूप के बारे में जिसने महिषासुर जैसे दानव को हराया था। तीन अक्टूबर दो हज़ार चौबीस से शारदीय Navratri का शुभारंभ हो रहा है। यह वो समय होता है जब पूरे भारत में देवी दुर्गा की पूजा पूरे श्रद्धा और विश्वास के साथ की जाती है। नौ दिनों तक हर दिन देवी मां के एक नए स्वरूप की पूजा होती है। लेकिन क्या आप जानते हैं इन नौ दिनों का महत्व क्या है? हिंदू धर्म में नौ अंक का बहुत बड़ा महत्व है। इस अंक का संबंध मंगल ग्रह से है, जो ऊर्जा और शक्ति का प्रतीक है। और जिनका मूलांक नौ है, उन पर maa Durga की विशेष कृपा होती है। अगर आपकी कुंडली में मंगल दोष है तो Navratri के दौरान मां की आराधना करने से यह दोष समाप्त हो सकता है। यह कहानी है महिषासुर नामक दानव की, जिसने स्वर्ग और धरती पर आतंक मचाया हुआ था। महिषासुर इतना शक्तिशाली था कि देवता भी उससे हार मान चुके थे। फिर ब्रह्मा, विष्णु और शिव ने अपनी अपनी शक्तियों को मिलाकर एक महाशक्ति की रचना की। वह महाशक्ति थी देवी दुर्गा। maa Durga ने महिषासुर के खिलाफ युद्ध किया, जो पूरे नौ दिनों तक चला। उनके पास त्रिशूल, चक्र, धनुष जैसे अस्त्र थे और उनका वाहन था शक्तिशाली सिंह। आखिरकार दसवें दिन देवी मां ने mahishasura ka vadh कर उसे हमेशा के लिए समाप्त कर दिया। तभी से इन्हें महिषासुर मर्दिनी के नाम से पूजा जाता है। Navratri के इन नौ दिनों में देवी दुर्गा के नौ रूपों की पूजा की जाती है। ये नौ रूप मां की विभिन्न शक्तियों का प्रतीक हैं: शांति, शक्ति, समृद्धि और विजय का अद्भुत संगम। और दसवें दिन मनाई जाती है विजयदशमी, जो बुराई पर अच्छाई की जीत का प्रतीक है। maa Durga का वाहन सिंह शक्ति और साहस का प्रतीक है। मान्यता है कि मां सिंह पर सवार होकर संसार से अज्ञानता और बुराइयों का नाश करती हैं। उनकी तीन आंखें सूर्य, चंद्रमा और अग्नि संसार के तीन मूल तत्वों का प्रतिनिधित्व करती हैं और इसीलिए उन्हें त्रयंबके भी कहा जाता है। तो इस Navratri Maa Durga के नौ स्वरूपों की पूजा करें और अपने जीवन को सुख, शांति और समृद्धि से भर दें। यह समय है भक्ति का, शक्ति का और महिषासुर मर्दिनी की महिमा का।